हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निशा खंडेलवाल। स्वागत है आपका Apna Apna Swad में। आज मैं बनाने जा रही हूँ शाही dum aloo या Baby Aloo ki sabji, जो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। सबसे पहले मैंने 500 ग्राम आलू Baby Aloo लिए हैं। आलूओं को सबसे पहले धो लिया है और उसके बाद हम आलूओं को छील लेंगे। हमने सभी आलूओं को छील लिया है। अब हम इन आलूओं को फोर्क की सहायता से इसमें छेद कर लेंगे।
दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए।
इस तरह से मैंने सारे आलूओं को फोर्क की सहायता से छेद कर लिया है ताकि मसाला आलूओं के अंदर चला जाए। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे और इन आलूओं को डीप फ्राई करेंगे। हमें आलूओं को 80% तेल में पकाना है और 20% ग्रेवी में। जब तक आलू ब्राउन होने लगते हैं तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। ग्रेवी के लिए हमने एक प्याज को कट करेंगे और इसे मिक्सी जार में डालेंगे। साथ में ही 3 से 4 लहसुन की कली, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 टुकड़ा दालचीनी का, 2 से 3 लौंग और दो छः टमाटर, दो छोटे टमाटर को कट करके मिक्सी जार में पीस लेंगे। अब हमारे Baby Aloo भी ब्राउन हो गए हैं। अब हम इन्हें तेल में से निकालकर एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में 1 चम्मच के करीब तेल डालेंगे। इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज पत्ता और एक साबुत लाल मिर्च डालेंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर प्याज की ग्रेवी जो हमने पहले से तैयार कर ली थी उसे डालेंगे। अब हम ग्रेवी में मसाले ऐड करेंगे। इसमें 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच धनिया पाउडर, नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। और अब हम ग्रेवी को कुछ मिनट के लिए ढक देंगे। 5 मिनट के बाद हम देखते हैं कि ग्रेवी हम ग्रेवी में से तेल अलग होने लगा है। अब हम इसमें आधी कटोरी दही धीरे-धीरे कर कर ग्रेवी में मिलाएंगे। ध्यान रखें, हमें ग्रेवी को कंटिन्यू चलाते रहना है और ग्रेवी को हम फिर कुछ मिनट के लिए पकने देंगे।
दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए।
अब हम ग्रेवी में एक चम्मच के करीब मलाई मिला लेंगे। साथ ही हम ग्रेवी में थोड़ा पानी डालेंगे। हमें इसमें बेबी आलूओं को भी डालेंगे और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल डालेंगे और थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालकर इसे थोड़ी देर और पकने देंगे। कुछ देर बाद हम देखते हैं हमारी dum aloo ki sabji बनकर तैयार है। आहा, और इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगी है। सबसे लास्ट में हम धनी, हरे धनिए से गार्निश करेंगे।
दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए।